हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbsE बोर्ड से तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है ही, और अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की क्या बात है, आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको मिल जाता है भैया क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे E-books या E-Notes अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो थोड़ा जल्दी से आ जाइए, देख लेते क्या करना है। Class 9th mathematics triangle chapter number 7 में आज हम बात करने वाले हैं एक्सरसाइज 7.1 में क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 4 तक। तो जल्दी से देख लेते हैं हमारा प्यारा प्यारा क्वेश्चन नंबर 1। तो क्वेश्चन नंबर 1 का कहना है भैया कि इन क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी, एबीसीडी एक क्वाड्रिलेटरल दिख रहा होगा आपको, एसीबीडी, एसीबीडी, ठीक है। अब एसी बराबर आपके पास क्या है, एडी है। एसी बराबर आपके पास क्या है, एडी है। और जो एबी वो बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, एबी अगर बाइसेक्ट कर रहा है ना एंगल ए को, तो मान के चलो अगर आप इस एंगल को एक्स बोल रहे हो ना, तो ये भी आपके पास कितना होगा, एक्स होगा। ये बात ध्यान रखना। एंगल बाइसेक्टर का मतलब है कि ये दोनों एंगल्स आपके क्या होंगे, सेम टू सेम होंगे, ठीक है। आपको शो करना है कि जो ट्रायंगल एबीसी है, ट्रायंगल एबीसी कहां पर, ट्रायंगल एबीसी ये वाला triangle is congruent to triangle ABD, ये वाला ट्रायंगल, ये दोनों ट्रायंगल को आपको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। What can you say about BC और बीडी, आप बीसी और बीडी के बारे में क्या कह सकते हो वो आपको बताना है। तो आ जाओ थोड़ा जल्दी से, सबसे पहले तो हम लोग क्या देख लेते हैं कि इसका गिवन लिखना पड़ेगा। इस क्वेश्चन के हिसाब से आप इसका गिवन क्या लिखोगे, क्या लिखोगे आप लिखोगे एक क्वाड्रिलेटरल है एबीसीडी, है ना, एक क्वाड्रिलेटरल है एसीबीडी, एसीबीडी इन विच एसी बराबर आपके पास एडी, ठीक है, और आपके पास क्या है, and AB bisects angle A, तो उससे आप क्या बोल सकते हो कि angle CAB, angle CAB बराबर एंगल डीएबी बराबर एंगल डीएबी। क्यों? क्योंकि आपके पास क्या कर रहा है, एबी बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, एबी बाइसेक्ट कर रहा है इस पूरे एंगल ए को, मतलब ये वाला एंगल बराबर है ये वाले एंगल के, ठीक है, हो जाएगा। अब आपको प्रूफ करना है कि ये जो ट्रायंगल है ना ये कॉन्ग्रुएंट है, तो अब आ जाओ कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर लेते हैं भाई, कॉन्ग्रुएंट हम लोग प्रूफ कर लेते हैं। तो अब आपको क्या करना है, टू प्रूफ करना है।
टू प्रूव में आपके पास क्या कि triangle ABC is congruent to triangle ABD, ठीक है, ठीक है। तो अब हम लोग प्रूफ कर रहे हैं और आपके पास what can you say about BC और बीडी, तो वो बात की बात है। तो अब आ जाओ, अब हम लोग देख लेते हैं जरा प्रूफ में। तो थोड़ा सा आप लोगों को दिमाग लगाना है और देखने हैं दो ट्रायंगल, कौन कौन से भाई, एक तो देखना है ये वाला ए सी बी, ठीक है, और एक तो देखना है आपको ये वाला ए डी बी, ये वाला ए डी बी। अब इन दोनों ट्रायंगल में आपके हिसाब से क्या क्या लग रहा है सर? देखो हमारे हिसाब से तो ये लग रहा है कि अगर हम लोग बात करें इस वाले ट्रायंगल में ये वाली साइड, तो वो ये येलो वाले ट्रायंगल के साइड के ये वाले के बराबर है, ये चीज हमको गिवन दी है, गिवन दी है ना यार, एसी बराबर एडी हमें गिवन दिया है, ठीक है। और आपके पास ये वाला जो एंगल है वो ये वाले एंगल के कहीं ना कहीं क्या है, बराबर है। रीजन, क्योंकि सर जो ए बी है ना वो बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, मतलब सी ए बी बराबर एंगल बी ए डी, वो चीज हमने गिवन में लिख दी। और आपके पास अगर ध्यान से देखोगे तो ये वाली साइड आपके पास ये वाले ट्रायंगल में भी आ रही है और ये वाली साइड आपके ये वाले ट्रायंगल में भी आ रही है, तो दोनों ट्रायंगल आपके क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे by side angle side congruency criteria से। क्या? Side angle side congruency criteria से ये दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे भैया जी। तो इन ट्रायंगल सी ए बी या ए बी सी है ना, कौन कौन से बोल रहा हूं भाई, in triangle ABC and triangle ABD, इन दोनों ट्रायंगल में अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा एबीसी मतलब ये वाले ट्रायंगल में एसी बराबर होगा ये वाले एबीडी में एडी के बराबर, मतलब एसी बराबर एडी, एसी बराबर एडी। रीजन क्या लिखोगे, रीजन लिखोगे गिवन, ठीक है। और आपके पास एसीबी में, मतलब एसीबी में या एबीसी में आपके पास ये वाला जो एंगल है, तो इस एंगल को कैसे बोलोगे आप लोग, इस एंगल को बोलोगे angle C A B, angle C A B बराबर ये वाले एंगल में, ये वाले ट्रायंगल में डी ए बी के बराबर है, है ना। ये वाला एंगल को आपको इस वाले एंगल के इक्वल बताना है, तो वो तो इक्वल है ही ना भाई। तो आपके पास रीजन में क्या लिखोगे, एंगल सी ए बी बराबर एंगल डी ए बी, और रीजन में क्या लिखोगे, रीजन में आपको लिखना पड़ेगा कि ए बी बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, मतलब गिवन ए बी बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, ठीक है। और ए बी ए बी दोनों में क्या है, कॉमन है, ए बी ए बी दोनों में क्या है, कॉमन है। तो आपके पास ये वाली साइड इस वाली साइड के बराबर बता दी आपने, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर बता दिया, और आपके पास ए बी रेड वाले में भी आ रहा है और ए बी आपका येलो ट्रायंगल में भी आ रहा है, तो ए बी बराबर ए बी, ए बी बराबर ए बी, और रीजन में क्या लिखोगे? कॉमन। रीजन में क्या लिखना है? कॉमन। तो आपके पास क्या हो जाएगा? आपके पास हो जाएगा ट्रायंगल एबीसी। देखो समझना, ए मतलब एक एंगल आ रहा है, बी मतलब कोई भी एंगल नहीं आ रहा और कोई भी साइड नहीं आ रही, ठीक है। ऐसे समझो ए बी सी, समझना ए बी सी मतलब ए एक एंगल है, बी ए बी एक साइड है, ठीक है, जो कॉमन है, और फिर सी की ओर जा रहा है। तो उस हिसाब से इधर अगर येलो में बताना हो तो ए एक एंगल है और बी जो कुछ भी नहीं है, और फिर ये डी की तरफ जा रहा है, तो ए बी को कवर करते हुए दोनों जा रहे हैं। ए बी सी ट्रायंगल लिखने का तरीका है भाई वो, triangle ABC is congruent to triangle ABD, और रीजन क्या लिख दोगे? रीजन लिख दोगे कि भैया कौन से कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया से हुआ ये सब। तो सर सिंपल सी बात है, साइड आई एंगल आया, side I, side angle side से, by side angle side congruency criteria. हो गया सर, हो गया। ये दोनों तो सर हो गए कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए। What can you say about BC और बीडी? आप बीसी और बीडी के बारे में क्या बोल सकते हो? ये वाले बीसी और ये वाले बीडी के बारे में आप क्या बोल सकते हो कि सर दोनों आपस में बराबर है। बीसी और बीडी, बीसी और बीडी आपस में बराबर है। रीजन में क्या लिखोगे? By CPCT corresponding parts of congruent triangles, ठीक है। आपके पास ये वाली जो साइड है ना, वो ये वाली साइड के बराबर है। रीजन में क्या लिखोगे? बाय सीपीसीटी। बस ये दोनों आपस में बराबर है। उसने पूछा था ना कि बीसी और बीडी के बारे में क्या बोल सकते हो, तो दोनों बराबर है। रीजन बाय सीपीसीटी, क्योंकि हमने दोनों ट्रायंगल को क्या कर दिया? कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने के बाद इनके बाकी के बचे हुए जो साइड्स हैं, जो एंगल्स हैं, करस्पॉन्डिंग होने चाहिए, तो वो आपस में क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे बाय सीपीसीटी। सीपीसीटी का मतलब ही होता है corresponding parts of congruent triangles, ठीक है। तो ये फिगर को मैं थोड़ा सा मस्त तरीके से रब कर देता हूं। अब आप लोग जल्दी से देख लो और इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो यहां पर हम लोगों ने ऐसे करके क्वेश्चन नंबर वन को बढ़िया ही तरीके से देख लिया है। हो गया, आ गया क्या समझ में? अब क्या हम लोग बढ़िया तरीके से क्वेश्चन नंबर टू कर सकते हैं? बताओ, क्वेश्चन नंबर टू कर सकते हैं? हाँ सर कर सकते हैं। तो आ जाओ जल्दी से, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। और ये रहा आपके पास क्वेश्चन नंबर टू, फिगर दिया हुआ है, फिगर दिया हुआ है, तो टेंशन लेने की ऐसी कोई बात नहीं लग रही मुझे। आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू, एबीसीडी आपके पास एक क्वाड्रिलेटरल है जिसमें कि एडी बराबर बीसी है, एडी बराबर बीसी है, ठीक है, और एंगल भी कोई ना कोई इक्वल दिया है। आपको प्रूफ करना है triangle ABD, triangle ABD, ABD को रंग दो जरा सा, रंग दो एबीडी को, एबीडी ये रहा सर, एबीडी, ठीक है, Triangle ABD is congruent to triangle BAC, is congruent to triangle BAC, ये रहा BAC, मतलब एक कॉमन साइड तो मिल ही जाएगी अपने को, हमको एक कॉमन साइड तो मिल ही जाएगी। अब बताओ भाई क्या करें, अब बताओ सर। देखो येलो वाले जो ट्रायंगल है, येलो वाला जो ट्रायंगल है उस वाला एंगल और सर जो रेड वाला जो ट्रायंगल है वो वाला एंगल, दोनों एंगल सर क्या है, बराबर है, ठीक है। सर एक और चीज मिल गई सर, रेड वाले में ये वाला एंगल, सर येलो वाले में ये वाला एंगल के बराबर, सर ये वाली साइड और ये वाली साइड आपस में बराबर, ठीक है, ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर, और सर ये वाली साइड तो कॉमन है दोनों में, तो सर सिंपल सी बात है साइड एंगल साइड, सर इसमें भी साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएँगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे। उसके बाद हम लोग क्या, बाकी के पार्ट्स तो यार इसी के हैं, बीडी और एसी। बीडी कहाँ का है, बीडी ये रहा और एसी कहाँ का है, ये रहा, सीपीसीटी से बराबर, ठीक है। और angle B A B D, A B D ये वाला येलो वाले का बोल रहा है बराबर B A C, B A C ये रेड वाले का बोल रहा है बराबर है बाय सीपीसीटी। सिंपल है यार, बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है ये, तो बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है, आपको नहीं लगता? लगता है सर, लगता है। अब लगता है तो जल्दी से सॉल्व कर दो। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, गिवन लिखेंगे। गिवन में क्या है, स्टार्टिंग से ही लिखना है कि एबीसीडी एक क्वाड्रिलेटरल है, ABCD is a quadrilateral, ठीक है, इन विच, इन विच एडी बराबर बीसी, एडी बराबर बीसी, ठीक है, और angle D A B, angle D A B बराबर angle C B A, C B A, ठीक है। तो आपको प्रूफ करना है, टू प्रूफ, आपको टू प्रूफ में करना है कि triangle ABD is congruent to triangle BAC, ठीक है, ठीक है सर। अब आपको प्रूफ तो करना है, तो प्रूफ करने के लिए अब आप लोग प्रूफ लिख दो यहां पर, आ जाओ। तो अब आप उठा लो भैया अपना अपना हथियार और बस लिख दो भैया कि in triangle ABD and triangle BAC. देखो एबीडी कौन सा है, एबीडी ये रेड वाला है, है ना, ओ भाई एबीडी, एबीडी ये येलो वाला, ये येलो वाला एबीडी और बीएसी, बीएसी ये रेड वाला, ठीक है। इन दोनों में क्या है हमारे पास, इन दोनों में देखो येलो वाला और रेड वाले में क्या है भैया, एडी बराबर बीसी, ये येलो वाले में जो एडी है वो येलो, वो रेड वाले बीसी के बराबर है, है ना। एक चीज तो मिल गई। एबीडी में क्या मिला कि सर जो एडी है ना वो बीसी के बराबर है। कैसे पता चला? अरे सर गिवन से पता चला, गिवन से पता चला, ये चीज तो गिवन है। अच्छा, और आपके पास जो एंगल है ना, एक, एक ये येलो, येलो वाले में जो एंगल आ रहा है ना, क्या बोलोगे इसको? डीएबी। कौन सा? डीएबी, वो बराबर है एंगल एबीसी के। एंगल डीएबी बराबर है एंगल एबीसी के। और रीजन क्या दोगे सर? रीजन इसमें भी वही देंगे, गिवन। क्या सर? गिवन। देखो ना, येलो वाले में, येलो वाले में डीएबी, रेड वाले में एबीसी के बराबर है, गिवन है। ठीक है, एक चीज और सर, ये येलो वाले में एबी और सर रेड वाले में एबी, एबी बराबर एबी, एबी बराबर एबी, क्या बोलोगे? कॉमन सर, एबी बराबर एबी कॉमन। तो आपके पास क्या हो जाएगा? आपके पास हो जाएगा ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट, ट्रायंगल एबीडी। देखो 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 देखो, अब आपको लिखने का तरीका बताता हूं। ट्रायंगल ए बी डी है ना, ए बी डी मतलब येलो वाले का एक एंगल आया, फिर आपके पास एक साइड आई है ना, ए बी डी, एक एंगल आया, एंगल से शुरू हुई कहानी, फिर ये वाली साइड आई इंटरसेक्टिंग वाली। तो A B D is congruent to आपके पास यहां से कितना हो जाएगा, बी सी ए, है ना, यही है ना भैया, A B D, A B और डी, ए के बाद आई बी और बी के बाद आया आपके पास डी। तो आप अगर इधर से लिखना चाहोगे तो आप इधर से कितने लिखोगे, सी बी ए या ए बी सी, ऐसे ही लिखोगे भाई कि ऐसे नहीं लिखोगे, ऐसे ही लिखेंगे। तो आपके पास देखो देखो देखो, समझना सीखो भाई, अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूं तो आप मुझे समझो कि triangle A B D, A B D, A B D, ये येलो वाला कहां से शुरू हुआ भैया? सर ये तो ऐसे शुरू हुआ यार, ये तो ऐसे शुरू हुआ, एंगल ए आया, फिर साइड को कवर किया इसने बी, और फिर ये डी पर पहुंचा। और तो और फिर अगर आप इसको लिखना चाह रहे हो तो इसको क्या लिखोगे, बी ए सी, कॉन्ग्रुएंट होगा ना आपस में, हाँ या ना? थोड़ा जल्दी बताओ भाई, थोड़ा जल्दी बताओ, बताओ ना मैं इसको कैसे लिखूं, क्योंकि मेरे को तो बोल रहा था A B D, A B D मतलब एंगल आना चाहिए, फिर कॉमन साइड आ रही है और फिर डी आ रहा है, तो उस हिसाब से मैं क्या लिखूं, बी ए सी। क्लियर है ना भाई, बी ए सी, तो ये लिख दिया मैंने बी ए सी। सर आप लेकिन रीजन क्या दोगे आप? तो मैंने बोला रीजन में दूंगा साइड एंगल साइड, क्या दूंगा, by side angle side congruency criteria. Simple सी बात है ना भैया, side angle side congruency criteria ना। क्यों? क्योंकि ये आ रही है साइड, ये आ रहा है एंगल, फिर ये आ रही है साइड, और रेड वाले में भी ऐसा है, ये आ रही है साइड, ये आ रहा है एंगल, और फिर ये आ रही है साइड। तो side angle side congruency criteria से ये दोनों ट्रायंगल आपके क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। ठीक है, हो गई बात खत्म, पहला पार्ट खत्म। अब आ जाओ दूसरे पार्ट के पे बात करते हैं। बीडी बराबर एसी। अब ये बीडी भैया कहाँ है, ये रहे हमारे बीडी भैया, और ये एसी कहाँ है, अरे रेड वाले पार्ट है ना एसी, तो ये रहे ना रेड वाले पार्ट में, तो ये दोनों ट्रायंगल तो हम लोग कॉन्ग्रुएंट करके ही बैठे ना, ये दोनों ट्रायंगल तो हम लोग कॉन्ग्रुएंट करके ही बैठे हैं। तो अब आपके पास बीडी, बीडी और एसी आपस में बराबर हो जाएंगे। रीजन क्या दोगे sir, CPCT, corresponding parts of congruent triangles. तो ये पहला पार्ट हमने प्रूव कर दिया। दूसरा पार्ट बीडी बराबर आपके पास AC, reason sir by CPCT, corresponding parts of congruent triangles. ठीक है, और तीसरा पार्ट भी, तीसरा पार्ट भी आपके पास ऐसे ही बराबर हो जाएंगे। देखो ना, एंगल एबीडी कहां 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 कहां, ये वाला एंगल एबीडी है ना, एंगल एबीडी बराबर एंगल बीएसी, ये वाले बीएसी के। अब समझो जरा बात को, अब आप बात को समझो। एबीडी मतलब कौन सा वाला एंगल, एबीडी मतलब कौन सा, ये वाला एंगल ना, ये वाला एंगल ना एबीडी, हाँ ये वाला एबीडी बराबर एंगल बीएसी, बीएसी ये वाला बीएसी के बराबर है। तो ये एबीडी कहां आ रहा है मेरे भाई, एबीडी येलो वाले में आ रहा है और बीएडी कहां आ रहा है, बीएडी आ रहा है सर रेड वाले में। तो दोनों तो अपने कॉन्ग्रुएंट करके ही बैठे ना, दोनों ट्रायंगल तो हम लोग कॉन्ग्रुएंट करके ही बैठे। तो एंगल एबीडी, जो एंगल एबीडी होगा वो पक्की बात है एंगल कौन से, बीएसी के बराबर होगा। पक्की बात है सर, बिल्कुल पक्की बात है। फिगर से भी देख पाएंगे कि सर ये भी अगर बराबर होंगे तो इधर भी हमें सेम ही रीजन लिखना है, क्या, by CPCT corresponding parts of congruent triangles. समझ में आ गई क्या ये बात, पक्का बढ़िया तरीके से। तो एक तो हमने इसको कर डाला, एक इसको कर डाला और एक हमने इसको भी कर डाला। तो अल्टीमेटली हमारा क्वेश्चन नंबर टू हो गया। एक बार मस्त प्यारा वाला जल्दी से क्या ले लो भैया, स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ सकते हैं। हाँ सर आगे बढ़ सकते हैं। तो आज थोड़ा जल्दी जल्दी से आगे बढ़ते हैं और जल्दी जल्दी से आगे की ओर क्वेश्चन करते जाते हैं। ठीक है क्या? ठीक है सर, आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री। एडी और बीसी आपके दो equal perpendicular to a line segment AB. समझना, आपके पास एडी और आपके पास बीसी क्या है, दो इक्वल परपेंडिकुलर हैं एक ही लाइन सेगमेंट एबी पर। ठीक है, आपको सी फिगर, आपने फिगर देख लिया, आपको शो करना है कि जो सीडी है ना वो बाइसेक्ट कर रहा है एबी को, जो सीडी है ना वो बाइसेक्ट कर रहा है एबी को। अगर सीडी एबी को बाइसेक्ट करेगा मतलब सीडी एबी को दो पार्ट में तोड़ेगा, मतलब कि आपको ये प्रूफ करना है कि ये जो ओए है ना ये ओबी के बराबर है। अगर ये सीडी, अगर ये लाइन सीडी एबी को तोड़ रही है, बाइसेक्ट मतलब तोड़ रही है, तो बाइसेक्ट का मतलब होता है दो इक्वल हाफ्स में वो तोड़ रही है, मतलब ओए और ओबी को आपको कैसे ना कैसे करके बराबर बताना पड़ेगा जी, बराबर बताना पड़ेगा जी। आ जाइए, तो अब आपके पास क्या है, गिवन में आप लोग तो लिख ही लोगे, क्या लिखोगे कि एडी और बीसी क्या है, इक्वल परपेंडिकुलर्स है, are equal perpendiculars, are equal perpendiculars to a line, कौन सी वाली, AB, to a line segment AB. ठीक है, मतलब इसके हिसाब से हम लोग क्या समझे, इसके हिसाब से हम लोग समझे हैं कि आपके पास एडी और बीसी दो इक्वल परपेंडिकुलर है, एडी और बीसी आपके पास दो इक्वल परपेंडिकुलर है, मतलब एडी बराबर आपके पास बीसी है, ये बात पक्की है। ठीक है, और परपेंडिकुलर बोला है मतलब आपके पास एंगल डीओए है ना, या ओएसडी जो भी बोलना हो, एंगल डीओए बराबर हो जाएगा एंगल सीबीओ के, एंगल डीएओ, डीएओ बराबर एंगल सीबीओ, सीबीओ ये भी आपके पास इक्वल है। अच्छा, और कुछ है क्या गिवन? नहीं सर, और तो कुछ ऐसा इसने बोला नहीं, लेकिन हाँ सर इसने टू प्रूफ बोला है कि हमें जो प्रूफ करना है ना वो ये प्रूफ करना है सर कि जो सीडी है ना वो बाइसेक्ट कर रही है एबी को। पहले तो मैं इतना लिखता हूं कि जो सीडी है ना, सीडी है वो बाइसेक्ट कर रही है एबी को, लेकिन हमें इसका मतलब समझना होगा कि यार ये मतलब क्या है भैया। सीडी बाइसेक्ट अगर कर रही है ना एबी को, मतलब वो सीडी एबी को दो पार्ट में तोड़ रही है, और वो दो पार्ट कौन से, ओए और ओबी, वो आपस में बराबर होनी चाहिए। ओए बराबर ओबी आपको कैसे भी करके प्रूफ करना है, यह आपका काम है। आ जाओ करते हैं, करते हैं, करते हैं, करते हैं। तो अब आप क्या कर रहे हो, अब आप प्रूफ कर रहे हो। तो प्रूफ में अब आप क्या कर रहे हो सर, प्रूफ में अब हम कर रहे हैं दो ट्रायंगल लेंगे और दो ट्रायंगल में सर ढूंढेंगे चीजों को, ढूंढ के बताएंगे सर, और क्या ही कर सकते हैं सर, और क्या ही कर सकते हैं। मैंने बोला हाँ यार ये बात भी सही है। तो अब आपको ये वाले दो ट्रायंगल लेने पड़ेंगे, कौन कौन से, ये वाले, क्योंकि आपका OA और OB अगर आपको इक्वल बताना है तो OA ये वाले ट्रायंगल में आ रहा है, OB ये वाले ट्रायंगल में आ रहा है। बताओ भाई क्या बता पाओगे आप इन दोनों triangles के बारे में, क्या बता पाओगे सर? देखो हम कोशिश तो कर सकते हैं, बाकी सर सब भगवान के ऊपर है। तो मैंने बोला ऐसा मत बोलो, आप लोगों के पास ये वाली साइड तो ये वाली साइड के बराबर है, आपके पास 90 90 है, और आप क्या बोल सकते हो कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में बराबर है, वर्टिकल अपोजिट एंगल्स। तो बस हो गया ना। कैसे हुआ, एंगल एंगल साइड से, एंगल एंगल साइड से, तो दोनों ट्रायंगल क्या हो गए आपके, कॉन्ग्रुएंट हो गए by angle angle side, angle angle side, angle angle side. Clear है पक्का? अच्छा से चलो आ जाओ, बस हो गया, आसान है। और क्या, और क्या, अरे आसान तो है रे, आसान तो है। तो लिख लो इन triangle ये थोड़ा सा रेड अलग था, है ना, यही वाला था क्या, ग्रीन, ठीक है। तो इन ट्रायंगल कौन सा वाला भैया, इन ट्रायंगल एडीओ बोल दो या सीबीओ बोल दो, कुछ भी बोलना है आप बोल सकते हो। तो in triangle ADO and triangle BCO. अब अगर आप इन दोनों ट्रायंगल में बहुत ज्यादा अच्छे से ध्यान में रखोगे चीजों को तो आपके पास एडी बराबर बीसी है। क्या एडी बराबर बीसी है? रीजन सर वही सिंपल सी बात सर, गिवन गिवन है ना सर ये चीज तो, ठीक है। और आपके पास एंगल डीएओ बराबर एंगल सीबीओ दोनों 90, एंगल डीएओ बराबर एंगल सीबीओ दोनों 90 डिग्री, ठीक है, दोनों 90 डिग्री। और आप क्या बोल सकते हो कि सर एंगल डीओए बराबर एंगल सीओबी, ये वाला एंगल ये वाला एंगल के बराबर, रीजन वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो आपको लिखना क्या है कि एंगल सर डीओए बराबर एंगल कौन सा वाला, कौन सा वाला, COB. Reason sir vertically opposite angles. पूरा पूरा लिखूं या फिर इतना काफी है? इतना ही काफी है सर। तो अब आप क्या बोल दोगे कि ये दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हो गए, लेकिन लिखने का तरीका होना चाहिए। अगर आप लिखना चाह रहे हो AOB तो आपको लिखना पड़ेगा BOC, अगर आप लिखना चाह रहे हो DAO तो आपको लिखना पड़ेगा CBO। तो आपकी मर्जी, आप कैसे भी लिख सकते हो, लेकिन जो यहां पर आ रहा है वो यहां पर आना चाहिए। तो अब आप कैसे लिखना चाह रहे हो सर? मैं तो लिखना चाह रहा हूं इसको कैसे, AOD, AOD is congruent to triangle AOD, मतलब 90 आया, फिर वर्टिकली आया, फिर साइड आई, ठीक है। तो ऐसे ही 90 आएगा, वर्टिकली आएगा, फिर साइड आएगी, तो BOC। तो triangle AOD, triangle AOD is congruent to triangle BOC, है ना, BOC। रीजन क्या दोगे? By angle angle side congruency criteria, क्योंकि आपके पास कितने आए, दो एंगल आए, दो एंगल एक साइड, दो एंगल एक साइड। तो angle angle side congruency criteria से आपके पास दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। और अगर ऐसा हुआ, अगर आपके पास ऐसा हुआ तो आप क्या बोल देंगे जी, आप बोल देंगे कि आपके पास जो OA है, ये वाले ट्रायंगल का जो OA है वो ये वाले ट्रायंगल OB के बराबर है। रीजन सर CPCT। तो बस सिंपल सी बात है, अगर आपके पास ये हो गया तो आप क्या बोल सकते हो, हेंस <clears throat> क्या बोल सकते हो, हेंस क्या OA बराबर OB, ओ ए बराबर O B. Reason sir, by corresponding parts of congruent triangles. हो गया ना, तो ये आपके पास हो गया प्रूफ। तो थर्ड क्वेश्चन ऐसे आप लोगों ने मस्त तरीके से कर दिया। एक बार बढ़िया तरीके से क्या कर लो भैया, स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया स्क्रीनशॉट, पक्का? आगे बढ़ सकते हैं क्या? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे अगर हम लोग बढ़े तो आगे हमारे पास एक नया क्वेश्चन आ गया। अब ये फोर्थ क्वेश्चन आ गया हमारे पास। तो फोर्थ क्वेश्चन समझो जरा, फोर्थ क्वेश्चन जरा समझो कि फोर्थ क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। सर एल और एम आपके पास दो पैरेलल लाइंस हैं, एल और एम आपके पास दो पैरेलल लाइंस हैं, intersect by another pair of parallel lines P और क्यू, पी और क्यू, ठीक है। एल वाली लाइन और एम वाली लाइन आपको दिख रही है, ठीक है, और पी वाली लाइन और क्यू वाली लाइन आपको दिख रही है, ठीक है। तो अब आपके पास क्या हो गया, शो डाट कि ट्रायंगल एबीसी कौन से वाले बोल रहे हैं भैया, आ जाओ जरा हाईलाइटर से इनको हाईलाइट करते हैं। एबीसी, ए बी सी, ये वाला एक ट्रायंगल, ठीक है, is congruent to triangle C D A, C D A, हाँ जी। तो अब बताइए जरा कि इन दोनों को आप कैसे बता पाओगे। तो मैंने बोला देखो, मैंने बोला देखो बहुत ज्यादा आसान है, बहुत ही ज्यादा आसान है। आपके पास ये आपको पता है कि ये दोनों लाइन, सबसे पहले तो कौन सी कौन सी बोल रहा हूं मैं, बहुत ज्यादा ध्यान से, अरे बहुत ज्यादा आसान है, अभी समझ जाओगे, अभी समझ जाओगे। ये वाली लाइन, <clears throat> ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है, तो ये एक ट्रांसवर्सल हो गई है ना। तो इसका मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में बराबर है, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में बराबर है। हाँ बिल्कुल सही बोला, बिल्कुल सही बोला किशोर सर ने, कहीं गलत नहीं बोला। अच्छा, ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों लाइंस पैरेलल है, तो ये ट्रांसवर्सल हो गई, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में बराबर हो गया। रीजन ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, समझ रहे हो ना बात को? बस बात को ऐसे ही समझना कि L, since L is parallel to M और आपके पास एसी एक ट्रांसवर्सल, तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर, ऐसे ही इसमें लिखना है। रेड वाला अलग बता दिया, येलो वाला अलग बता दिया, और आपके पास एसी और एसी तो दोनों ही ट्रायंगल में कॉमन आ रहा है। तो अब जरा गेम खेलते हैं, आ जाओ, अब जरा गेम खेलते हैं। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया ना तो ये तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, ये तो मेरे लिए बहुत ही ज्यादा खुशी की बात है, क्योंकि सर यहां पर आपको अब चीजों को समझना पड़ेगा, यहां पर आपको अब चीजों को समझना पड़ेगा। एल और एम आपके पास दो पैरेलल लाइंस है जो कि इंटरसेक्ट कर रही है। सारी चीजों को तो हमने बढ़िया तरीके से लिख दिया है ना। अब आ जाओ, अब हम समझते हैं।
कौन सा कौन सा सर? सबसे पहले तो लिखना पड़ेगा हमें गिवन, तो गिवन में आप लिख देना कि L और M आपके पास क्या है, दो पैरेलल लाइंस है, are two parallel lines intersected by another pair, intersected by another pair, है ना, कौन कौन सा, another pair of parallel lines, another pair of parallel lines. Given में तो आप लिख देना P और Q, जैसा कि आपको फिगर में दिख रहा है। अब हमें जो प्रूफ करना है वो क्या करना है, एक बात। दूसरी बात, आपके पास अगर L is parallel to M है तो आपके पास ये वाला एंगल और ये वाला, सॉरी ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में बराबर है। भैया ये अगर इसके पैरेलल है तो ये एक ट्रांसवर्सल हो गई, तो ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हो गए ना, ठीक है। तो आपको लिखना पड़ेगा यहां पर, अगर आप चाहो प्रूफ में तो आप प्रूफ में लिख सकते हो, अदरवाइज अगर आपको अभी लिखना है तो आप अभी लिख सकते हो। तो अब आप अभी लिख दो भाई, अभी ही लिख दो ना, ठीक है। यहां पर जरा लिखो टू प्रूफ, लिखो जरा टू प्रूफ लिखो। तो प्रूव ये करना है भैया कि जो ट्रायंगल एबीसी है वो कॉन्ग्रुएंट है टू दी ट्रायंगल सीडीए के। चलो हो जाएगा, हो जाएगा भाई, हो जाएगा, टेंशन नहीं, हो जाएगा। देखो कैसे होगा, आपके पास L पैरेलल है ना M के, तो वो प्रूफ तो हम कर देंगे, प्रूफ तो अब हम करना शुरू कर रहे हैं। लिखना क्या है, since L is parallel to M, तो हम लोग यहां से क्या निकाल सकते हैं, since L is parallel to M, then देखो क्या कर सकते हैं, आ जाओ। आपके पास ये जो L है ना, ये पैरेलल है M के, और अगर ऐसा है तो ये हो गई एक ट्रांसवर्सल, तो आपके पास ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर हो गए। अब ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स में ये वाला और ये वाला आपस में बराबर, तो आपको लिखना पड़ेगा कि एंगल, तो आपके पास देयरफॉर एंगल DAC है ना, एंगल DAC बराबर एंगल कौन सा वाला, BCA। रीजन क्या लिखोगे, रीजन लिखेंगे सर लाइंस आर पैरेलल और आपके पास AC एक ट्रांसवर्सल है, तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आपके बराबर हो गए। क्या लिखोगे इसको, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, सिंपल सी बात। अच्छा, और आपके पास लिखना सिमिलरली, P is parallel to Q. आपके पास P क्या है? P parallel to Q है ना, आपके पास P जो है वो पैरेलल टू Q है, और अगर P parallel to Q है तो आपके पास AC एक ट्रांसवर्सल है, तो आपके पास ये वाला एंगल ये वाले एंगल के बराबर हो जाएगा, मतलब कि एंगल है ना, यहां लिख देना देन एंगल BAC बराबर एंगल DCA। सिंपल। ये भी आपके पास कैसे होगा सर? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। समझ गए ना? आपने एक बार ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी बराबर ले लिया, मतलब डी, DAC बराबर आपके पास कौन सा? BCA, ठीक है, और आपके पास BAC। अब आपने BAC बराबर बोल दिया किसके? DCA के, ठीक है, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो ये दोनों चीजें हमारे पास आ गई। अब हमें तो ट्रायंगल को बताना है ना यार कि ये लोग कॉन्ग्रुएंट है, तो आजा अब जरा हम लोग ट्रायंगल को बताते हैं। तो in triangle ABC and triangle CDA, ABC ये वाला ट्रायंगल समझना, ABC कौन सा है? ABC ये वाला ट्रायंगल, और तो और ट्रायंगल कौन सा वाला? CDA, CDA। इन दोनों ट्रायंगल में आपके पास ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है वो ये वाले एंगल के इक्वल है, ठीक है, और जो आपके पास ये वाला एंगल है वो ये वाले एंगल के इक्वल है, और ये साइड कॉमन है, तो बस काम खत्म, एंगल साइड एंगल से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए। देखो ना, एबीसी में अगर हम लोग बात कर रहे हैं, एबीसी में अगर हम बात कर रहे हैं तो एंगल जो बीएसी है वो डी, ए, डीसीए के बराबर है, जो एंगल आपके पास बीएसी है, है ना, ये वाला जो आपके पास एंगल बीएसी है वो एंगल डीसीए के बराबर है। रीजन क्या लिखोगे? रीजन लिखोगे प्रूव्ड अबव, प्रूव्ड अबव, ठीक है। आपके पास एक एंगल आ गया और आपके पास एसी बराबर एसी, देखो ना येलो वाले ट्रायंगल में एसी और रेड वाले ट्रायंगल में भी एसी, एसी बराबर एसी कॉमन, एसी बराबर एसी कॉमन, ठीक है। एक बात, दूसरी बात, एंगल बीसीए बराबर angle DCA, angle, angle BCA, ये वाला एंगल बीसीए बराबर एंगल कौन सा? डीएसी बराबर एंगल डीएसी। ये भी रीजन क्या आपके पास? प्रूव्ड अबव। <clears throat> तो आपने एक एंगल एक साइड और एक एंगल, इसमें भी एक एंगल एक साइड और एक, एक एंगल आपने क्या बता दिया? बराबर बता दिया। तो आप क्या बोल सकते हो कि ये दोनों ट्रायंगल कौन कौन से? Therefore triangle ABC is congruent. देखो ना, ए आया फिर बी आया फिर सी आया, रेड के बाद येलो आया, ठीक है। A B C is congruent to triangle क्या बोलोगे, सी डी ए, क्या सी डी ए, ठीक है ना, C D A. Reason sir by angle side angle congruency criteria. बस हो गया प्रूफ, हो गया ना प्रूफ, बस हो गया सर, क्वेश्चन नंबर फोर्थ हो गया। अब जल्दी से आपको क्या करना पड़ेगा, एक मस्त प्यारा वाला स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा। ले लो भैया स्क्रीनशॉट, हो गया, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलो आ जाओ आगे की बात करते हैं। तो अब आगे हमारे पास क्वेश्चन ही नहीं है, तो बस यही काम है Magnet Brains का कि आपको ऐसी ही क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन हम प्रोवाइड करते रहेंगे किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbsE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से हैं तो, अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है। हमारे पास दो तरीके के कोर्सेज अवेलेबल है, इंग्लिश और हिंदी मीडियम में। अगर आप लोग cbsE बोर्ड से हैं तो मैंने आपको बता ही दिया, यही वाला चैनल आप लोगों के लिए बढ़िया तरीके से लगा हुआ है पूरी मेहनत के साथ। आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन में अगर जाएंगे तो आप लोगों को यहां पर सारे टीचर के, सारे क्लासेस के, सारे सब्जेक्ट के, सारे चैप्टर के, सारे टॉपिक्स के भी सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिल जाएंगे। आप कम्युनिटी के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा Magnet Brains का अपडेट। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो भैया, ग्रैब ई नोट्स के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे ई नोट्स अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप हमें फॉलो कर सकते हो Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। ई नोट्स या ई बुक्स अगर अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ ही साथ अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है, आप लोगों के लिए Magnet Brains लेके आ गया एक दूसरा चैनल जिसका नाम है Magnet Brains Hindi medium channel, जिसमें कि आपको प्रोवाइड की जाती है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलता है नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा दोस्त कि पढ़ाई करते रहें, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.